JTC Holidays प्रस्तुत करता है हरिद्वार और व्रज दर्शन। ट्रेन रिजर्वेशन के साथ। दिवस एक, रात 11 बजे Rajkot से प्रस्थान। दिवस दो, दिल्ली में आगमन। शाम साढ़े सात बजे दिल्ली में आगमन। दिल्ली से प्रस्थान हरिद्वार के रास्ते में। दिवस तीन, हरिद्वार में आगमन। हरिद्वार में खरीदारी। स्थानीय मंदिरों में स्वयं दर्शन करें। दक्ष महादेव मंदिर भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर है। इसका नाम सती के पिता राजा दक्ष प्रजापति के नाम पर रखा गया है। त्रिवेणी घाट गंगा के तट पर ऋषिकेश में सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध घाट है। त्रिवेणी घाट अपने पापों से शुद्ध होने के लिए धार्मिक स्नान करने के लिए भक्तों से भरा रहता है। हर की पौड़ी या ब्रह्मकुंड पवित्र नगरी हरिद्वार का मुख्य घाट है। इस स्थान पर नदी में पापों को धो डालने की शक्ति है और यहाँ एक पत्थर में श्रीहरि के पदचिन्ह इस बात का समर्थन करते हैं। रात रहने की व्यवस्था हरिद्वार में। दिवस तीन, मसूरी और देहरादून। लाल टिब्बा मसूरी की सबसे ऊंची चोटी का सबसे ऊंचा स्थान और सबसे प्रसिद्ध स्थान है। प्रमुख पर्वत चोटियों के साथ साथ रोमांटिक सनराइज और सनसेट देखने के लिए टूरिस्ट्स और यात्रियों के बीच लोकप्रिय है। कैमल्स बैक रोड प्रकृति के नीचे एक सुंदर शांतिपूर्ण सैर हमेशा शांति और आंतरिक शांति को बढ़ावा देगी। कैमल बैक रोड मसूरी में बिल्कुल वैसा ही अनुभव प्रदान करता है। मसूरी कंपनी गार्डन प्राकृतिक सौंदर्य की एक वेल मेंटेन्ड एग्जीबिशन है जो फाउंटेन्स और फूलों के साथ फोटोग्राफी के अच्छे अवसर प्रदान करती है। ऊंचे पहाड़ की चट्टानों और हरी भरी हरियाली से घिरा सुंदर कैम्पटा वाटरफॉल प्रकृति प्रेमियों और शटरबग्स के लिए एक खुशी की बात है। माल रोड मसूरी का मुख्य बाजार और खरीदारी क्षेत्र है। ये लाइब्रेरी बस स्टैंड से लगभग एक दशमलव तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सिस्टर्स टाउन मसूरी के प्रसिद्ध बाजारों में से एक है। इस स्थान का नाम उन ननों के नाम पर रखा गया है जो नर्सों के रूप में ब्रिटिश छात्रावास में काम करती थीं। क्राइस्ट चर्च, जिसे हिमालयी क्षेत्र का सबसे पुराना चर्च माना जाता है, यह 1836 में छोटे ब्रिटिश समुदाय द्वारा बनाया गया था जिसने शहर को अपना घर बना लिया था। रात रहने की व्यवस्था हरिद्वार में। दिवस पाँच, हरिद्वार में पितरों को जल देने की विधि को पितृ तर्पण कहते हैं। जिस तिथि को माता पिता की मृत्यु हुई हो उस दिन उनके नाम से अपनी श्रद्धा और क्षमता के अनुसार ब्राह्मणों को भोजन करवाना चाहिए। मनसा देवी मंदिर बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। यह मंदिर देवी मनसा देवी को समर्पित है। ये बिलवा पर्वत पर स्थित है। चंडी देवी मंदिर हिमालय की सबसे दक्षिणी पर्वत श्रृंखला शिवालिक पहाड़ियों के पूर्वी शिखर पर नील पर्वत के ऊपर स्थित है।
माया देवी मंदिर, ऐसा माना जाता है कि देवी सती का हृदय और नाभि उस क्षेत्र में गिरे थे जहां आज मंदिर खड़ा है और इसलिए इसे कभी-कभी शक्तिपीठ भी कहा जाता है। श्री चिंतामणि जैन मंदिर। मंदिर खूबसूरती से नक्काशीदार है जो इसे सुंदर मंदिरों में से एक बनाता है। तीर्थ 1990 के दशक में हरिद्वार के पवित्र शहर में आया, जो अपनी कला डिजाइन और विशाल मंदिर परिसर के लिए प्रसिद्ध है। कुजापुरी देवी मंदिर प्रसिद्ध मंदिर है और बावन शक्तिपीठों में से एक है। एक पहाड़ी पर 1676 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। गंगा नदी के तट पर स्थित वशिष्ठ गुफा ध्यान प्रेमियों के लिए एक लोकप्रिय स्थान है। यह वह गुफा है जहां महान ऋषि वशिष्ठ ने ध्यान किया था। वो सात महान संतों, सप्तऋषियों और भगवान राम के गुरु में से एक थे। राम झूला ऋषिकेश में वास्तुकला के चमत्कारों में से एक है जो 450 फीट लंबा लोहे का निलंबन पुल है। ये शिवानंद आश्रम, बीटल्स आश्रम और कई अन्य पवित्र स्थानों के एक छोर को दूसरे छोर से जोड़ता है। लक्ष्मण झूला पवित्र गंगा नदी पर प्रसिद्ध हैंगिंग ब्रिज में से एक है। ये टिहरी गढ़वाल के तपोवन गांव और पौड़ी गढ़वाल के जोंक गांव को जोड़ता है। नीरगढ़ वाटरफॉल्स, नीले पानी की संकरी धारा, हिमालयी वनस्पतियों के हरे भरे पत्तों से घिरा नीरगढ़ झरना ऋषिकेश आने वाले किसी भी साहसिक या प्रकृति प्रेमी के लिए एक इलाज है। स्वर्गाश्रम ऋषिकेश के सभी योग और ध्यान केंद्रों का केंद्र है। बीटल्स आश्रम जो ऋषिकेश में ध्यान के लिए सबसे अच्छी जगह के रूप में लोकप्रिय है, मधुर सद्भाव और धुंध की बेहतरीन बूंदों से भरा हुआ था। तेरह मंजिल मंदिर ऋषिकेश में स्थित पवित्र बहुमंजिल मंदिर है। ये त्रयंबकेश्वर मंदिर के रूप में भी जाना जाता है। इस पवित्र मंदिर में तेरह मंजिलें हैं और प्रत्येक मंजिल में देवी देवताओं की कई मूर्तियां हैं। भूतनाथ मंदिर, जो भगवान शिव को समर्पित है। भूतनाथ मंदिर परमार्थ निकेतन आश्रम के पीछे स्वर्गाश्रम क्षेत्र में स्थित है। रात रहने की व्यवस्था हरिद्वार में। दिवस छः, जतीपुरा के रास्ते में ट्रेन में हरिद्वार से मथुरा, मथुरा से जतीपुरा। रात रहने की व्यवस्था जतीपुरा में। दिवस सात, गिरिराज जी, नंदगांव, बरसाना। गिरिराज जी की सात कोस की परिक्रमा लगभग 21 किलोमीटर की है। मार्ग में पड़ने वाले प्रमुख स्थल आन्यौर, राधाकुंड, कुसुम सरोवर, मानसी गंगा, गोविंद कुंड, पूंछरी का लोटा, दानघाटी इत्यादि हैं। मार्ग में हम अपने निधि स्वरूपों को झारीजी नामक बर्तन से जल चढ़ाते हैं। जो जल हम अपने निधि स्वरूपों को अर्पित करते हैं वह कृष्ण के स्वीकार करने के बाद पवित्र हो जाता है।
अतः हम या तो झारीजी का जल पीते हैं, इसे अपनी छाछ में मिलाते हैं या फिर राजभोग दर्शन के बाद तुलसी को जल चढ़ाते हैं। नंद भवन, जिसे चौरासी खंबा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ये भक्तों के बीच एक आकर्षण रखता है क्योंकि भगवान कृष्ण ने अपने असली माता पिता को राजा कंस द्वारा कैद किए जाने के बाद अपना बचपन बिताया था। भगवान शिव को समर्पित नंदीश्वर मंदिर नंदभवन मंदिर के पास स्थित है। मंदिर ब्रज क्षेत्र में पांच सबसे पवित्र भगवान शिव मंदिरों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। पवन सरोवर, ऐसा माना जाता है कि इस पवित्र सरोवर का निर्माण राधा रानी की सहेलियों में से एक विशाखा के पिता पवन गोप ने करवाया था, इसलिए इसका नाम पवन सरोवर रखा गया। नंदगांव में चरण पहाड़ी एक महत्वपूर्ण नाम है जो भगवान कृष्ण के चरणों की छाप के लिए प्रसिद्ध है। श्रीजी मंदिर अपने मेहराब, स्तंभों और लाल बलुआ पत्थर के साथ मुगल काल की एक संरचना की तरह दिखता है। बरसाना में ये लोकप्रिय मंदिर उस समय के दौरान प्रचलित स्थापत्य शैली से मिलता जुलता है। दान बिहारी मंदिर करीब 800 साल पुराना माना जाता है। कहानी यह है कि एक बार एक गरीब ब्राह्मण अपनी बेटी की शादी के लिए आवश्यक धन इकट्ठा करने में असमर्थ था। भगवान कृष्ण ने राधा के वजन के बराबर सोने का आयोजन किया और उसे पैसे दान कर दिए। राधा कुशल बिहारी मंदिर में श्री कुशल बिहारी जी, भगवान कृष्ण की काले पत्थर की मूर्ति और श्री राधा रानी की मिश्रित मूर्ति स्थापित है। श्री मान मंदिर मानपुर गांव के पास मानगढ़ पर्वत की चोटी पर स्थित है। मानपुर बरसाना गांव के उपनगर में स्थित है। श्री राधारानी की दिव्य मां को समर्पित मंदिर कीर्ति मैया मंदिर बरसाना में स्थित अपने तरीके से अद्वितीय है। दुनिया का एकमात्र मंदिर है जिसमें कीर्ति मां की गोद में श्री राधारानी की झलक मिलती है। रंगीली महल 1996 में स्थापित जगतगुरु कृपालु परिषद के मुख्य केंद्रों में से एक है, जो श्री राधारानी के शाश्वत निवास बरसाना में स्थित है। कुंवारा मनोरथ, इसके पीछे की भावना ये है कि जब प्रभु गायों को चराने के लिए जाते हैं तो वे अन्य ग्वाल बालकों के साथ भोजन करते हैं। जैसे वन या जंगल में सोने या चांदी के बर्तन नहीं होंगे, वह मिट्टी के बर्तनों में खाता है। पांच सामग्री अर्पित की जाती है। एक, गेहूं के चून के सेव के लड्डू। दो, मठरी कटोर थोड़। तीन, चून गेहूं के आटे का शीरा। चार, खीर। पाँच, दही भात। रात रहने की व्यवस्था जतीपुरा में। दिवस आठ, वृंदावन में। बांके बिहारी मंदिर वृंदावन में सबसे पुराने में से एक था और इसका नाम इसलिए मिला क्योंकि कृष्ण यहाँ त्रिमोड़ मुद्रा में प्रकट होते हैं। इस मंदिर के कई अनूठे संदर्भों में से एक है।
प्रेम मंदिर एक विशाल मंदिर है जिसे वर्ष 2001 में जगत गुरु श्री कृपालुजी महाराज ने आकार दिया था। श्री राधा रमन मंदिर, ये कृष्ण को समर्पित है जिन्हें राधा रमन के रूप में पूजा जाता है। राधा दामोदर मंदिर वृंदावन के लोकप्रिय सात गोस्वामी मंदिरों में से एक है। श्रील रूप गोस्वामी ने राधा दामोदर के देवताओं की नक्काशी की और उन्हें पूजा के लिए श्रील जीवा गोस्वामी को दे दिया। निधिवन, जिसका अर्थ है तुलसी का वन, वृंदावन के पवित्र वन स्थलों में से एक है। निधिवन को हिंदू देवताओं राधा कृष्ण और उनकी गोपियों की लीलाओं को समर्पित सबसे प्रमुख स्थल माना जाता है। गोविंद देव मंदिर वृंदावन के प्रमुख मंदिरों में से एक है। इस मंदिर की भव्यता और सुंदरता शानदार है। यह मंदिर करीब 400 साल पुराना है। श्री रंगजी मंदिर वृंदावन का सबसे बड़ा मंदिर है जिसे 1851 में द्रविड़ शैली में बनाया गया था और भगवान रंगनाथ को समर्पित है जो भगवान विष्णु को दर्शाता है। कात्यायनी पीठ वृंदावन अन्यथा उमा शक्ति पीठ के रूप में जाना जाता है, इक्यावन शक्ति पीठों में से एक है। कहा जाता है कि यहाँ माँ सती के बालों की अंगूठी गिरी थी। शाहजी मंदिर वर्ष 1876 में शाह कुंदन लाल द्वारा बनवाया गया था और यह भगवान कृष्ण को समर्पित है। यहाँ के मुख्य देवता को छोटे राधा रमन के नाम से जाना जाता है। केशी घाट का निर्माण भरतपुर की महारानी लक्ष्मी देवी ने सत्रहवीं शताब्दी में करवाया था। यह वृंदावन में लगभग हर महत्वपूर्ण मंदिर का घर है और छोटे प्राचीन मंदिरों से घिरा हुआ है। श्री कृष्ण बलराम मंदिर को International Society for Krishna Consciousness ISKCON द्वारा निर्मित पहला मंदिर होने के लिए स्वीकार किया जाता है। 1975 में इस्कॉन पंथ द्वारा निर्मित मंदिर की नींव स्वयं स्वामी प्रभुपाद, इस्कॉन के संस्थापक, ने रखी थी। रात रहने की व्यवस्था मथुरा में। दिवस नौ, गोकुल मथुरा में। गोकुलनाथ जी मंदिर गोकुल में सबसे अधिक देखे जाने वाले धार्मिक स्थलों में से एक है। मंदिर अपने विशाल शिखर, केंद्रीय मीनार के साथ सबसे अलग है। गोवर्धन पहाड़ी, जिसे गोवर्धन पर्वत और गिरिराज भी कहा जाता है, आठ किलोमीटर लंबी पहाड़ी पर एक पवित्र हिंदू स्थल है। रमन रेती वह रेत है जिसमें भगवान कृष्ण ने बचपन में खेला था। लगभग 200 वर्ष पूर्व प्रसिद्ध संत स्वामी ज्ञानदास जी ने रमन रेती में 12 वर्षों तक घोर तपस्या की थी। ब्रह्मांड घाट वह स्थान है जहां शिशु कृष्ण ने अपने दोस्तों के साथ खेलते समय मिट्टी के कुछ कणों को निगलने के बाद अपने मुंह में पूरे ब्रह्मांडीय ब्रह्मांड को स्पष्ट रूप से प्रकट कर दिया था, जिससे उनकी पालक मां यशोदा बहुत हैरान रह गईं।
इसलिए स्थल का नाम ब्रह्मांड घाट है। श्री ठाकुर रानी घाट गोकुल के सबसे धार्मिक स्थलों में से एक है। प्रचलित मान्यता के अनुसार यहीं पर वल्लभाचार्य को देवी यमुना के दर्शन की कृपा प्राप्त हुई थी। दानघाटी मंदिर को गोवर्धन में दो प्रमुख हिंदू मंदिरों में से एक माना जाता है। अपनी स्थापना के बाद से मंदिर में कई वास्तु परिवर्तन हुए हैं। ताजमहल भारतीय शहर आगरा में यमुना नदी के तट पर एक सफ़ेद मार्बल का मकबरा है। इसे 1631 में मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी पसंदीदा पत्नी मुमताज महल की कब्र के लिए बनवाया था। रात रहने की व्यवस्था मथुरा में। दिवस 10 मथुरा में कृष्ण जन्मस्थान मंदिर एक हिंदू मंदिर है। ये मंदिर उस स्थान पर बने हैं जहां हिंदू देवता कृष्ण का जन्म माना जाता है। चुनरी मनोरथ अनुष्ठान जब यमुना नदी साड़ी पहनती है। परिवार सामूहिक रूप से तट के एक किनारे से दूसरे किनारे तक नावों की एक पंक्ति में सामूहिक रूप से आंदोलन करके इस अनुष्ठान को करते हैं। 101 साड़ियों से शुरू होकर परिवार और भक्त एक साथ सिले हुए 400 साड़ियों तक लाते हैं। पूरा दृश्य ऐसा लगता है जैसे यमुना साड़ी पहनती है। लोकप्रिय हस्ती और अभिनेत्री सांसद हेमा मालिनी भी यहां से लोकसभा सीट जीतने के बाद इस रस्म में शामिल हुई। खरीदारी का समय मथुरा में। वापस Rajkot के रास्ते में। अगले दिन शाम सात बजे Rajkot आगमन। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।